प्यारे बच्चों, कैसे हो आप? उम्मीद है अच्छे होंगे। आज का हमारा टॉपिक है सम्मिश्र संख्याएँ एवं द्विघात समीकरण। इसमें हम पढ़ेंगे भूमिका, सम्मिश्र संख्याएँ क्या होती हैं, दो सम्मिश्र संख्याओं की समानता, दो सम्मिश्र संख्याओं का योग और इनके ऊपर आधारित प्रश्न। भूमिका, पिछली कक्षाओं में हमने द्विघातीय समीकरणों का अध्ययन किया है। कक्षा 10 में हमने द्विघातीय समीकरण के ऊपर एक पाठ पढ़ा था। हमने देखा कि समीकरण x की दो प्लस एक बराबर जीरो को जब हम हल करते हैं तो हमारे पास आता है x की दो बराबर माइनस एक। तो वहाँ हम कहते थे कि इसका कोई वास्तविक हल नहीं है। कक्षा 10 में हमने जिन भी द्विघातीय समीकरणों को हल किया था उनका कोई ना कोई वास्तविक हल आता था। यहाँ वास्तविक संख्या प्रणाली को वृहद प्रणाली के रूप में बढ़ाने की आवश्यकता है, जिसमें कि हम समीकरण x की दो बराबर माइनस एक का हल ढूंढ सकें। यानी कि हमें कोई ऐसी प्रणाली की आवश्यकता है जिसमें हमारे पास इस समीकरण का हल भी आ सके। हमारा मुख्य उद्देश्य है समीकरण a x की दो plus b x plus c बराबर जीरो का हल प्राप्त करना है, जहाँ पे उसका d बराबर बीस की दो माइनस चार ए सी जीरो से छोटा हो। दसवीं कक्षा में हमने दो चीज़ों को पढ़ा था, जब d जो है आपका जीरो है और जब d आपका जीरो से बड़ा है। जब हमारा d जीरो से छोटा आता था तो हम वहाँ पे लिखते थे कि इसका कोई वास्तविक हल नहीं है, जो कि वास्तविक संख्याओं की प्रणाली में संभव नहीं था। तो हमने यहाँ पे अब सम्मिश्र संख्याओं को पढ़ना है। सम्मिश्र संख्याएं, बच्चों हमने अब देखना है सम्मिश्र संख्याएं क्या होती हैं। इसके लिए सबसे पहले हम देखेंगे कि माइनस एक का वर्गमूल क्या होता है। हमने कक्षा 10 तक माइनस वाले संख्याओं के, जैसे माइनस चार का वर्गमूल, इनको हमने कक्षा 10 तक नहीं पढ़ा था। अब हमने माइनस वाली संख्याओं के वर्गमूल को देखना है कि उसका मान क्या आता है। तो हम यहाँ मान के चलेंगे कि माइनस एक का वर्गमूल आयोटा आएगा। इस आई को हम लोग आयोटा कहते हैं। ये एक ग्रीक अल्फ़ाबेट है।
अब देखते हैं कि सम्मिश्र संख्याएं क्या होती हैं। संख्या a plus iota b, a plus iota b, जहां a और b वास्तविक संख्याएं हैं, a और b वास्तविक संख्याएं हैं, जैसे कि तीन प्लस चार आयोटा, दो माइनस पाँच आयोटा, इस तरह से यहाँ पे तीन और चार वास्तविक संख्याएं हैं, दो और माइनस पाँच भी वास्तविक संख्याएं हैं। तो a और b जब दो वास्तविक संख्याएं होंगी तो a प्लस आयोटा b को हम एक सम्मिश्र संख्या कहते हैं। A और b जो है यहाँ पे वास्तविक संख्याएं हैं। A प्लस आयोटा b में, a प्लस आयोटा b में जो a है इसको वास्तविक भाग कहा जाता है। वास्तविक भाग को हम आर ई जेड से लिखते हैं। आर ई, आर ई यहाँ पे क्यों प्रयोग किया गया? वास्तविक को हम इंग्लिश में रियल बोलते हैं, तो इसको रियल जेड के नाम से बोला जाता है। ए वास्तविक भाग कहलाएगा और इसे आर ई जेड से हम निरूपित करेंगे। इसी तरह बी, बी को हम काल्पनिक भाग कहेंगे, बी को काल्पनिक भाग कहेंगे। बी को हम I am Z से लिखेंगे। I am, I am का मतलब यहाँ पे क्या हुआ? इमेजिनरी यानी काल्पनिक। अब यहाँ पे इसको काल्पनिक क्यों कहा गया? हमने यहाँ पे माना है कि माइनस एक का वर्गमूल आयोटा है। हम यहाँ इसकी कल्पना करके चल रहे हैं, मान के चल रहे हैं इसको। तो यहाँ पे हमने माइनस एक के वर्गमूल की कल्पना कर ली कि इसका मान आयोटा है, इसलिए आयोटा जो है यहाँ बी के साथ लगा हुआ है, आयोटा बी के साथ लगा हुआ है, तो बी जो है उसके काल्पनिक भाग को दर्शाएगा। किसी सम्मिश्र संख्या के काल्पनिक भाग को बी दर्शाएगा, यानी कि वो संख्या दर्शाएगी जो आयोटा के साथ लगी होगी। उदाहरण के लिए यदि z बराबर तीन माइनस चार आयोटा ले लें तो इसका वास्तविक भाग तीन होगा और काल्पनिक भाग माइनस चार होगा। बच्चों यहाँ पे काफ़ी बच्चे ये गलती करते हैं, जब हम काल्पनिक भाग लिखते हैं I am Z जब हम लिखेंगे तो माइनस चार आयोटा भी कुछ बच्चे साथ में लिख देते हैं जो कि गलत है। आपने यहाँ पे आयोटा साथ में नहीं लेना, आयोटा ले लिया तो वो गलत हो जाएगा आपका। काल्पनिक भाग को लिखते वक्त आपने आयोटा को साथ में नहीं लेना, इसलिए इसका वास्तविक भाग हो गया तीन और काल्पनिक भाग हो गया माइनस चार।
दो सम्मिश्र संख्याओं की समानता, दो सम्मिश्र संख्याएं कब बराबर होती हैं ये हमने देखना है। दो सम्मिश्र संख्याएं मान लो z1 मान लूँ a प्लस आइटा बी और z2 c प्लस आइटा d। यहाँ पे सम्मिश्र संख्या वन को मैंने z1 से लिख लिया और दूसरी को z2 से लिख लिया। Z1 a प्लस आइटा बी और z2 c प्लस आइटा d, हम इन दोनों को बराबर रखेंगे। Z1 बराबर z2। जब z1 बराबर z2 होगा तो z1 का मान क्या था a प्लस आइटा बी और z2 का मान क्या था c प्लस आइटा d, तो इनको भी हम बराबर रख देंगे। a प्लस आइटा बी बराबर c प्लस आइटा d। अब ये दो सम्मिश्र संख्याएं बराबर हैं तो इसका वास्तविक भाग a दूसरी संख्या के वास्तविक भाग c के बराबर होगा, a बराबर c, अर्थात वास्तविक भाग z1 का और वास्तविक भाग z2 का आपस में बराबर होंगे और इमेजिनरी यानी कि काल्पनिक भाग, काल्पनिक भाग z1 का और काल्पनिक भाग z2 का आपस में बराबर होंगे। इसका काल्पनिक भाग b क्योंकि वो आइटा के साथ लगा है, इसका काल्पनिक भाग d, तो b और d भी बराबर होंगे। तो I am Z one बराबर I am Z to, काल्पनिक भाग Z1 का बराबर होगा काल्पनिक भाग Z2 का। यानी कि दो सम्मिश्र संख्याएं कब बराबर होंगी? जब उन दोनों के वास्तविक भाग आपस में बराबर होंगे और उनके काल्पनिक भाग आपस में बराबर होंगे। आइए इस चीज़ के ऊपर एक उदाहरण देखते हैं। उदाहरण एक, यदि चार एक्स प्लस आइटा तीन एक्स माइनस वाई बराबर है तीन प्लस आइटा माइनस छः के, जहां x और y वास्तविक संख्याएं हैं, तब x और y ज्ञात कीजिए। यानी ये वाली सम्मिश्र संख्या इस सम्मिश्र संख्या के बराबर है, तो हमें x और y का मान ज्ञात करना है। तो x और y का मान ज्ञात करने के लिए बच्चों इसका वास्तविक भाग इसके वास्तविक भाग के बराबर हम रखेंगे। तो पहली सम्मिश्र संख्या का वास्तविक भाग है चार एक्स, दूसरी का है तीन, तो x बराबर आ जाएगा तीन बटे चार। इसका काल्पनिक भाग तीन एक्स माइनस वाई इसके काल्पनिक भाग माइनस छः के बराबर होगा। यहाँ पे x का मान तीन बटे चार भर दो, तीन गुना तीन बटे चार माइनस वाई बराबर माइनस छः, तीन गुना तीन नौ बटे चार माइनस वाई बराबर माइनस छः। यहाँ पे y को निकालने के लिए इस समीकरण को हल करेंगे। इसके लिए y को उधर ले जाओ तो।
तो y उधर जाके प्लस का हो जाएगा, y बराबर इस माइनस छः को इधर लेके आएंगे तो नौ बटे चार प्लस छः हो जाएगा। यहाँ पे चार हम लघुत्तम लेके चलेंगे तो नौ प्लस चौबीस बराबर आ गया तैंतीस बटे चार। तो x का मान आ गया तीन बटे चार और y का मान आ गया तैंतीस बटे चार। अब हमने अगले आइटा की घात देखनी है। आइटा की घात, आइटा को हम माइनस एक लेके चले थे। अब आइटा की घात दो हो जाए, आइटा की घात तीन हो जाए, चार हो जाए, तो उसका मान क्या होगा ये हमने यहाँ पे देखना है। तो आइटा बराबर माइनस एक का वर्गमूल लेके चले थे। अगर मैं दोनों तरफ वर्ग कर दूं, अगर इसके आइटा की दो कर दूं और माइनस एक की भी दो कर दूं, यानी दोनों तरफ वर्ग कर दिया, तो यहाँ पे तो आइटा की दो हो जाएगा और यहाँ पे वर्गमूल और ये दो, ये घात कट जाएगी तो माइनस एक रह जाएगा। यानी कि आइटा दो की जो मान आया है हमारे पास, आइटा दो का मान माइनस एक आ गया। आइटा तीन का मान ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे बच्चों, आइटा तीन को आइटा दो गुना आइटा लिख सकते हैं। तो आइटा दो का मान हमने अभी ऊपर निकाला था, आइटा दो का मान माइनस एक भर दो यहाँ पे, माइनस एक गुना आइटा तो बराबर क्या आ गया, माइनस आइटा। तो आइटा दो का मान मेरे पास आया था माइनस एक, आइटा तीन का मान आ गया माइनस आइटा। बच्चों इन चीज़ों को हम अगले प्रश्नों में प्रयोग करेंगे। आइटा चार का मान निकालना है। आइटा चार को हम आइटा की दो गुना आइटा की दो लिख सकते हैं। तो आइटा की दो का मान हमने निकाला था यहाँ पे माइनस एक, तो यहाँ पे माइनस एक भरेंगे, यहाँ पे भी माइनस एक भरेंगे, तो माइनस एक गुना माइनस एक बराबर आ गया एक। तो आइटा चार का मान आ गया प्लस एक। आइटा पाँच का मान निकालना है हमने। आइटा पाँच का मान निकालने के लिए इसको आइटा दो की दो यानी आइटा की चार हो गया, ये आइटा की चार गुना आइटा लिख लेंगे। अब आइटा दो का मान माइनस एक, माइनस एक की दो, माइनस एक की दो गुना आइटा आ गया। माइनस एक की दो करूँगा तो वो प्लस एक होगा, प्लस एक गुना आइटा बराबर आइटा। तो आइटा पाँच का मान कितना आ गया, आइटा। अब निकालना है हमने एक बटे आइटा का मान। एक बटे आइटा का मान निकालने के लिए इसको आइटा से गुना और भाग कर दो। जब हम अंश को आइटा से गुना करेंगे, एक गुना आइटा तो बराबर आ गया आइटा। हर को गुना करेंगे आइटा गुना आइटा तो बन गया आइटा की दो। आइटा की दो का मान हर में भरेंगे माइनस एक, तो आइटा बटे माइनस एक क्या हो गया बच्चों, माइनस आइटा। तो यहाँ पे हमने देखना है कि एक बटे आइटा जो है वो माइनस आइटा होता है, एक बटे आइटा का मान माइनस आइटा लेके चलेंगे हम। आइए इसके ऊपर कुछ और प्रश्न देखते हैं। आइटा की घात हम दो, तीन, चार, पाँच तक हमने देखी। अगर आइटा की और बड़ी घात करेंगे तो उसको हमने कैसे हल करना है। उदाहरण चार, हल करो आइटा की एक सौ सड़सठ और आइटा की नवासी। आइटा की एक सौ सड़सठ को पहले हल करते हैं। इसको हम आइटा चार की पावर में घात में ब्रेक करेंगे। आइटा चार, यहाँ पे एक सौ सड़सठ को जब मैं चार से भाग करूँगा तो आइटा चार की इकतालीस गुना आइटा की तीन आ जाएगा। आइटा चार की इकतालीस गुना आइटा की तीन। आइटा चार का मान हमने अभी देखा था बच्चों, एक होता है, एक की घात इकतालीस गुना में आइटा तीन। आइटा तीन का मान हमने निकाला था माइनस आइटा। एक की घात इकतालीस है तो वो एक ही आएगा गुना में माइनस आइटा, तो ये कितना आ गया माइनस आयोटा। तो आइटा एक सौ सड़सठ जो है वो माइनस आइटा आ गया। अब हमने निकालना है आइटा की नवासी। आइटा की नवासी, इसको भी हम आइटा चार की घात में तोड़ेंगे। आइटा चार की घात बाईस, बाईस गुना चार अठासी और एक बच गया तो वो एक आइटा की घात बन गई। आइटा चार का मान कितना होता है बच्चों? एक, एक की घात बाईस गुना आइटा बराबर आइटा आ गया। तो आइटा की नवासी जो है वो आइटा के बराबर आया और आइटा की एक सौ सड़सठ जो है वो माइनस आइटा के बराबर आया। आइए एक और उदाहरण देखते हैं। उदाहरण दो, माइनस आइटा गुना दो आइटा गुना माइनस एक बटे आठ आइटा की तीन को ए प्लस आइटा बी के रूप में व्यक्त करें। इसको हमने ए प्लस आइटा बी के रूप में व्यक्त करना है। तो पहले हम इसको हल करेंगे कि ये किसके बराबर आएगा। आइए इसको हल करते हैं। माइनस आइटा गुना दो आइटा गुना माइनस एक की घात तीन, तो इसको माइनस एक लिख लें, बटे आठ की घात तीन गुना में आइटा भी है तो आइटा की घात तीन। तो पहले हमने इस ब्रैकेट को हल किया। माइनस एक की घात तीन करूंगा तो वो माइनस एक ही आएगा। माइनस एक की घात तीन को हल करेंगे तो माइनस एक आएगा, आठ की घात तीन और आइटा की घात तीन। अब मेरे पास आ गया, इस इसको और इसको आपस में गुना करेंगे तो दो गुना माइनस का माइनस दो बन गया, आइटा गुना आइटा, आइटा की दो।
गुना माइनस एक बटे आठ की तीन, आइटा की तीन को हमने अभी देखा था, आइटा की तीन किसके बराबर आया? माइनस आइटा के। माइनस दो गुना आइटा की दो कितना होता है बेटा? माइनस एक गुना माइनस एक बटे आठ की तीन गुना माइनस आइटा। तो एक माइनस ये आ गया, माइनस गुना माइनस गुना माइनस गुना माइनस, कितनी बार माइनस आ गया? एक बार, दो बार, तीन बार और चार बार। चार बार माइनस को गुना करेंगे बच्चों तो प्लस हो जाएगा, प्लस दो गुना एक बटे आठ की तीन है और आइटा, ये आइटा बच गया था तो वो आइटा साथ में गुना में आ जाएगा। अब हमने इसको तो हल कर लिया, इसको हमने a plus आइटा बी के रूप में व्यक्त करना है। तो a plus आइटा बी, यहाँ पे आइटा तो है, आइटा वाला पद तो है यहाँ पे, लेकिन a वाला नहीं है, तो इसको हम जीरो प्लस दो बटे आठ की तीन आइटा लिख लेंगे। आइए इसके ऊपर एक और उदाहरण देखते हैं, दो सम्मिश्र संख्याओं का योग। आइए अब हम दो सम्मिश्र संख्याओं को कैसे जोड़ना है वो सीखते हैं। मान लीजिए दो सम्मिश्र संख्याएं z1 बराबर a प्लस आइटा बी व z2 बराबर c प्लस आइटा डी है। तो z1 और z2 को जोड़ना है हमने, इनका योग ज्ञात करना है। तो z1 प्लस z2 बराबर a plus iota b plus c plus iota d। अब यहाँ पे इनको कैसे जोड़ना है आपने, जो आपका वास्तविक भाग है, दोनों सम्मिश्र संख्याओं का वास्तविक भाग आपस में हम जोड़ देंगे a प्लस सी, और दोनों का जो काल्पनिक भाग है वो आपस में जोड़ देंगे iota b plus iota d। Iota यहाँ से कॉमन आ गया तो b प्लस डी ब्रैकेट में आ जाएगा ये वाला। तो z1 प्लस z2 बराबर हो गया a plus c plus iota b plus d। बच्चों दो सम्मिश्र संख्याओं को आपने वैसे ही जोड़ना है जैसे हम लोग छोटी कक्षाओं में बीजगणित के क्वेश्चन करते थे। जैसे दो एक्स प्लस तीन वाई को मैंने जोड़ना है पाँच एक्स प्लस छः वाई में। हमने वहाँ पे क्या सीखा था कि जो x वाला पद होगा उसको x वाले पद में जोड़ना है और y वाले को y वाले पद में जोड़ना है। तो पाँच एक्स और दो एक्स को जोड़ेंगे, ये आ गया सात एक्स।
प्लस छः वाई को तीन वाई में जोड़ोगे तो ये आ गया नौ वाई। तो जैसे हम छोटी कक्षाओं में जोड़ते आए हैं वैसे ही यहाँ पे दो सम्मिश्र संख्याओं को आपस में जोड़ना है, एक जैसे पदों को आपने आपस में जोड़ना होता है। तो a plus C plus iota B plus D आ जाएगा। उदाहरण के लिए देखते हैं, मान लीजिए ये मेरा पहला जो है सम्मिश्र संख्या पहली है और ये दूसरी सम्मिश्र संख्या है Z2। इस Z1 और Z2 को जोड़ना है तो दो इसका वास्तविक पद हो गया माइनस छः, इसका वास्तविक पद हो गया दो और माइनस छः को आपस में जोड़ेंगे और इसका काल्पनिक भाग माइनस प्लस का तीन आयोटा, इसका काल्पनिक भाग पाँच आयोटा, इन दोनों को आपस में जोड़ना है तो आयोटा तीन प्लस पाँच, दो माइनस छः कितने हो गए बच्चों, माइनस चार, तीन प्लस पाँच आठ आयोटा। तो इन दोनों को जोड़ के हमारे पास क्या आ गया, माइनस चार प्लस आठ आयोटा। आइए इसके ऊपर एक उदाहरण देखते हैं। उदाहरण तीन, पाँच माइनस तीन आयोटा की घात तीन को a plus आयोटा बी के रूप में व्यक्त करें, यानी इस घात को हमने खोलना है a माइनस बी की घात तीन का प्रयोग करके। इसका सूत्र बच्चों आपने नाइन्थ अपनी नौवीं कक्षा में पढ़ा था। तो इसका ये किसके बराबर आएगा, a की तीन माइनस बी की तीन माइनस तीन ए की दो बी प्लस तीन ए बी की दो। उम्मीद है बच्चों आपको ये सूत्र याद होगा। तो ये वाला सूत्र यहाँ प्रयोग करते हैं, ए की जगह क्या आ गया हमारे पास पाँच और बी माइनस बी की जगह क्या आ गया तीन आयोटा। तो पाँच माइनस तीन आयोटा की तीन बराबर आ जाएगा पाँच की तीन, यानी ए की तीन माइनस बी की तीन, बी मीन्स तीन आयोटा, तीन आयोटा की तीन माइनस तीन गुना पाँच की दो गुना तीन आयोटा, तीन ए की दो गुना बी, ये प्लस तीन गुना पाँच गुना तीन आयोटा की दो, तीन ए बी की दो, ये बन गया तीन ए की दो बी, ये ए है और ये बी है और ये मेरे पास ए और ये बी। समझ आ गया बच्चों? तो पाँच की तीन कितना लिखेंगे, 125 माइनस तीन की तीन सत्ताईस और आइटा की तीन को आइटा की तीन लिखेंगे, माइनस तीन गुना पाँच की दो गुना तीन, तो तीन गुना तीन नौ, नौ गुना पच्चीस दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस आयोटा प्लस यहाँ पे इसको हल करेंगे तो क्या आएगा मेरे पास 135 आयोटा की दो।
अब हमने आइटा की तीन और आइटा की दो का मान यहाँ भरना है। तो आइटा की तीन, आइटा की तीन का मान हम यहाँ भरेंगे माइनस आइटा। तो ये वाला जो माइनस है, यहाँ माइनस है और यहाँ पे माइनस आइटा आ जाएगा तो माइनस गुना माइनस प्लस हो जाएगा। यहाँ पे आ गया प्लस का सत्ताईस आइटा, माइनस दो सौ पच्चीस आइटा। इस आइटा की दो, आइटा की दो का मान अभी हमने देखा था बेटा कितना होता है, माइनस एक। तो 135 गुना माइनस एक करूँगा तो माइनस एक सौ पैंतीस बन जाएगा। अब ये दो सम्मिश्र संख्याओं का योग बन गया। ये मेरे पास एक सम्मिश्र संख्या हो गई, ये मेरे पास दूसरी सम्मिश्र संख्या हो गई। तो इसके जो वास्तविक भाग हैं 125 और 135 माइनस का, इन दोनों को आपस में जोड़ेंगे, 125 माइनस 135 कितना आ गया, माइनस दस। सत्ताईस आइटा माइनस दो सौ पच्चीस आइटा, तो माइनस दो सौ पच्चीस और सत्ताईस को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस एक सौ अठानवे आइटा। तो इसका पाँच माइनस तीन आइटा की तीन बराबर आ गया माइनस दस माइनस एक सौ अठानवे आइटा। इसको हमने ए प्लस आइटा बी के रूप में लिखना था बच्चों, तो ये मेरे पास ए बन गया और ये बी बन गया। ये ए का मान कितना आ गया, माइनस दस, बी का मान कितना आ गया, माइनस एक सौ अठानवे। आइए एक और उदाहरण लेके चलते हैं। चार प्लस एक बटे तीन आइटा, ये एक ब्रैकेट में है, माइनस माइनस चार बटे तीन प्लस आइटा दूसरी ब्रैकेट में है। इन सभी को हमने हल करके ए प्लस बी आइटा के रूप में व्यक्त करना है। तो पहले हम इसको खोल लेते हैं, इस ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं। एक बटे तीन प्लस सात बटे तीन आइटा प्लस चार प्लस एक बटे तीन आइटा माइनस माइनस चार बटे तीन प्लस आइटा। यहाँ पे मेरे पास आ जाएगा बच्चों एक बटे तीन प्लस चार प्लस, इन दोनों में से मैं आइटा बाहर रख लूँगा तो सात बटे तीन प्लस एक बटे तीन माइनस माइनस गुना माइनस इसको हल कर लें, प्लस हो जाएगा चार बटे तीन माइनस आइटा। तो ये आ गया मेरे पास एक बटे तीन प्लस चार प्लस ये वाला चार बटे तीन प्लस आइटा सात बटे तीन प्लस एक बटे तीन, ये वाला आइटा मैंने यहाँ बाहर लिख लिया तो अंदर क्या बचेगा, माइनस एक। यहाँ पे भी तीन लघुत्तम लेना है, यहाँ पे भी तीन लघुत्तम लेना है। यहाँ पे तीन लघुत्तम लेंगे तो क्या बनेगा, तीन लघुत्तम ले लिया मैंने, तो एक, इसके नीचे अगर मैं एक मान लूँ तो ऊपर क्या आ जाएगा, बारह प्लस चार प्लस आयोटा। यहाँ पे भी तीन लघुत्तम ले लेंगे, सात एक माइनस तीन बटे में तीन, तो बारह और चार सोलह और एक सत्रह, सत्रह बटे तीन। यहाँ पे क्या आएगा, सात और एक आठ, आठ माइनस तीन करूँगा पाँच बटे तीन आयोटा। तो बच्चों इसको हल करके हमारे पास क्या आ गया, सत्रह बटे तीन प्लस पाँच बटे तीन आयोटा, जो ए प्लस आयोटा बी की रूप में है, ए प्लस आयोटा बी के रूप में है। आइए अब हम गृह कार्य देखते हैं। प्रश्न एक से पाँच तक की सम्मिश्र संख्याओं में प्रत्येक को ए प्लस आयोटा बी के रूप में व्यक्त करें। प्रश्न संख्या एक, आयोटा की नौ प्लस आयोटा की उन्नीस, इसको आपने ए प्लस आयोटा बी के रूप में व्यक्त करना है। प्रश्न संख्या दो, आयोटा की माइनस उनतालीस को आपने हल करना है। प्रश्न संख्या तीन, एक बटे पाँच प्लस दो बटे पाँच आयोटा माइनस चार प्लस पाँच बटे दो आयोटा को हल करके ए प्लस आयोटा बी के रूप में व्यक्त करना है। प्रश्न संख्या चार, एक माइनस आयोटा की चार, इसको आपने हल करना है। इसमें घात चार को आपने हल करना है। इसको थोड़ा सा मैं आपको इसका हिंट दे दूं, एक माइनस आयोटा चार को हम दो की घात दो लिख लेंगे बच्चों, क्योंकि अभी तक आपने चार घात का सूत्र नहीं पढ़ा है। तो पहले आप इसको हल करोगे फिर आप उसको हल करोगे। प्रश्न संख्या पाँच में एक बटे तीन प्लस तीन आयोटा की घात तीन को आपने हल करना है। बच्चों उम्मीद करता हूँ आपको ये पाठ समझ आ गया होगा। धन्यवाद।